शक्ति पीठ डिजिटल में आपका स्वागत है 2020 का पहला सूर्य क्रहन कल यानि 21 जून शनिवार को होगा बता दें कि ये पूर्ण सूर्य क्रहन ना होकर आशिक सूर्य क्रहन है सूर्य क्रहन को भरत में देखा जा सकेगा इसके अलावा एशिया, अफ्रीका, येरोब और आस्ट्रेलिया में भी इस सूर्य क्रहन को देखना मुम्किन होगा इस आंशिक सूर्य क्रहन की शुरुवात कल सुबह 9 बच कर 15 मिनट से होगी और 12 बच कर 10 मिनट पर ये अधिक्तम रहेगा रविवार 21 जून को साल का पहला सूर्य क्रहन लगने जा रहा है जो पूरे 5 घंटे 48 मिनट का होगा लेकिन भारत में ये केवल 3 घंटे 26 मिनट तक दृष्च रहेगा इस क्रहन का वायापक असर ना सिर्फ भारत पर होगा बलकि इसका प्रभाव चीन, अमेरिका, सहित, दुनिया के कई अन्यदेशों पर भी दिखेगा इस क्रहन को 26 दिसंबर 2019 के क्रहन के बाद भैले कुरोना महमारी के प्रभाव से मुक्ति दिलाने वाले क्रहन के रूप में भी देखा जा रहा है वहीं ये क्रहन भारत और चीन के बीच तनाफ बढ़ाने वाला भी माना चा रहा है सीमा पर बढ़ रहे तनाफ को भी इस सूर्य क्रहन से चोड़ कर देखा जा रहा है सूर्य क्रहन के दौरान कुछ स्थानों पर सूर्य 94 प्रतिशत तक छुप जाएगा और रिंग ओफ फायर के रूप में नजर आएगा कंकर्ण सूर्य क्रहन का नजारा दुनिया भर के लोगों के साथ भारत के लोग भी देख पाएंगे ये वलायकार सूर्य क्रहन होगा जिसमें चंद्रमा की च्छाया सूर्य के 99 पीसदी भाग को ठक लेगा वैक्यानिक दुरुस्टि से सूर्य क्रहन एक खगोली घटना है जिसमें प्रिथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाता है इससे सूर्य की आँशिका या पुर्द रोशनी धर्ती पर नहीं आ पाती है इस घटना को सूर्य क्रहन कहते हैं जब सूर्य का कुछ हिस्सा ही करहन के दोरान ठक जाता है तो उसे आंशिक या खंड करास करहन कहते हैं और जब सूर्य पूरी तरह ठक जाता है और रोशनी चारो ओर से एक कंगन की तरह दिखने लगती है तो उसे कंगन सूर्य करहन या खंड करास कहते हैं ये घटना हमेशा अमवस्य तिथी को होती है जबकि चंद्रक्रहन हमेशा पुर्दिमा तिथी को लगता है। सूर्य ग्रहन समाप्थ दो पहर तीन बच कर चार मिनट पर होगा। ग्रहन का कुल समय पांच घंटे अर तालिस मिनट का है।